भाइयों नमस्कार। भाइयों, आपके गन्ने खेत में कोई रोग नहीं है और आपने सभी प्रयोग करके देख लिए, सब दवाइयाँ, सब खाद और पानी भी लगातार देना है, लेकिन आपका गन्ना फिर भी ठीक से नहीं चल रहा है और पत्तियाँ ऊपर से मुड़ी हुई हैं और आगे से बिल्कुल सुकड़ी हुई हैं और खेत पर कोई भी रौनक नहीं है। तो आज मैं उसके बारे में बताऊंगा। भाइयों, एक तो आपको अपने के गन्ने के खेत में लगातार पानी भर का नहीं रखना है। इसमें आप चौथे पाँचवें दिन भले से ही पानी देते रहें, वो अच्छा है, लेकिन पानी लगा भर का नहीं रखना है, क्योंकि पानी भरने से जो भी आप खेत में लगाओगे, जो भी टॉनिक, उसका पूरा रिजल्ट आपके सामने नहीं आएगा। और दूसरा भाइयों, आज मैं आपको ऐसी दवाई बताऊंगा, ग्रोथ प्रमोटर बताऊंगा, जिससे आपका गन्ना उसे लगाने के बाद बहुत ही अच्छा चलेगा। अगर फिर भी आपका गन्ना उसे लगाने के बाद फिर भी अच्छा ना चले तो आपके गन्ने के खेत में मतलब मिट्टी में कोई प्रॉब्लम है या फिर आप ज़्यादा पानी भर कर रख रहे हैं। तो भाइयों, मैं जो बताने जा रहा हूँ उसमें आपको स्प्रे करना पड़ेगा और पानी भी आपको 200 से 250 लीटर लेना पड़ेगा एक एकड़ के लिए। और इसमें सबसे पहले तो आपको लेना है भाइयों एनपीके, जो एक किलो की पैकिंग में आता है। वो आपको अगर उन्नीस उन्नीस लो तो आपको दो किलो लेना है, अट्ठारह अट्ठारह या उन्नीस उन्नीस, दो किलो प्रति एकड़। अगर आप बीस बीस ले रहे हैं तो आपको लेना पड़ेगा और डेढ़ किलो, डेढ़ किलो प्रति एकड़। और अगर आपका खेत कुछ ज़्यादा ही हल्का चल रहा है तो आप दो किलो बीस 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 भी एन पी के दो किलो प्रति एकड़ भी ले सकते हैं। और पानी की मात्रा आप 200 से 250 लीटर रखें, इससे कम ना रखें और ज़्यादा भी ना रखें, क्योंकि भाइयों ज़्यादा पानी के भी रिजल्ट बदल जाते हैं ज़्यादा पानी से भी, क्योंकि दवाइयों का एक मानक होता है कि इस इत, कम से कम इतना और ज़्यादा से ज़्यादा इतना पानी लेना चाहिए स्प्रे में। और दूसरा भाइयों आपको लेना है इसमें सागरिका लिक्विड में 500 ग्राम। और ये जो सागरिका आपको लेनी है, ये उसी घोल में एनपीके के घोल में आपको मिला देनी है। 500 ml liquid form में आती है। और इसमें ना तो कोई फंगिसाइड लगाना है और ना ही कोई इंसेक्टिसाइड, केवल एनपीके और सागरिका लिक्विड फॉर्म में 500 ml ये लेना है और अपने गन्ने के खेत में इसका छिड़काव कर देना है। और इसमें आपको स्टिकर ज़रूर मिलाना पड़ेगा, क्योंकि स्टिकर से पानी की जो बूंदें पड़ती हैं पत्ते पर, वो बिल्कुल फैल जाती हैं और उन्हें बहुत ही अच्छी तरीके से पौधा सोखता है और जो बूंद पड़ती है उसे के फैलने के बाद उसे वो चिपक भी जाती है, जिसे पौधा अच्छी तरीके से सोखता है। इसलिए स्टिकर ज़रूर लगाएँ और स्प्रे कोशिश करें कि शाम के टाइम करें और उस टाइम हवा भी ना चल रही हो, क्योंकि शाम के टाइम हवा कम ही चलती है और टेम्परेचर भी ठीक रहता है। इसलिए भाइयों शाम के टाइम स्प्रे करें। अगर हाँ मौसम सही है, इतनी ज़्यादा गर्मी भी नहीं है और धूप कम निकल रही है, तो दिन में भी किसी भी टाइम स्प्रे आप कर सकते हैं। और उसके तुरंत बाद आप पानी दे दें। अगर आपका खेत गिल्ला है, उससे पहले आपने एक दो दिन पहले ही पानी दिया है, तो आप इस पानी ना दें। अगर पानी नहीं दिया है तो आप ज़रूर पानी दें। आपका खेत भाइयों बिल्कुल बढ़िया तरीके से पत्ता चौड़ा होके चलेगा और बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेगा और रौनक आएगी पत्ते पर। और अगर आपके गन्ने खेत में कोई रोग है तो उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। केवल उन्हीं किसान भाइयों को ये स्प्रे करना है जिसके खेत में कोई भी रोग नहीं है। ठीक है भाइयों, नमस्कार।